अप मैं दस्वी कक्षा के बरस्ते बादल नामक पाट की पहिली कविता पड़ाने जा रही हुँ नमस्ते बच्चों आज मैं आपको आंद्रप्रदेश सरकाद्वारा प्रकाशित विती भाशा हिंदी दस्वी कक्षा की सुगंद दो के अंतरकर पहला पाट आज मैं आपको पड़ाने जा रही हुँ पाट का नाम है बरस्ते बादल बरस्ते बादल कभिता पाट है इस कभिता पाट की रचना स्री सुमित्रानंदन पंतची ने किया है तो एक बर फिर से पाट का नाम हो जाए बरस्ते बादल यह कभिता पाट है और इसका कभी स्री सुमित्रानंदन पंतची है बरस्ते बादल का मतलब है बरसना, टुरेइन, कुरुयूटा बादल का अत्ध है मेग, क्लाउड, मेगमू बादल का अत्ध है मेग, क्लाउड, मेगमू बच्छों, हमारे कवी जी का परचे हो जयें तो देखिए स्क्रीन में, हमारे कविता के कवी जी है, सुमित्रानंदन पंत जी है उनका जन्म, 20 मई सन 19 सव में हुआ जन्मस्तान, अल्मोडा, जिले के कौसानी गाउ में हुआ उनका निदन, 19 सथहत्तर में हुआ विद्याद्दुलू, इपड़ मनमू, मना, टेक्स्टबुक लो इवपड़ीन कवी परचे गुरिंच उक सारी पूर्तिका तेलिसकुन्दामा प्रकृती के बेजोड कवी माने जाने वाले सुमित्रानंदन पंत का जन्म, 20 मई सन 19 सव में अल्मोडा, जिले के कौसानी गाउ में हुआ साथ वर्ष की उम्र में ही स्कूल में काविपाट के लिए पुरस्कृत किये गए थे साहित्य लेकन के लिए इन्हे साहित्य अकादमी, सोवियेट रूस और छिदंबरा कावि के लिए ग्ञानपीत पुरस्कार दिया गया इनकी प्रमुक्रचनाए हैं वीना, ग्रंदी, पल्लव, गुन्जन, युगान, ग्रामिय, स्वर्नकिरन, कला आउर, बूढा, चांद, तता चिदंबरा आदी इनका निदन सन उन्नीस सव सथहत्तर में हुआ या दुलू, इपड़ मना कविता पाटाने उकसार चदो गुन्दामा जम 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 एक बरसते हैं सावन के जम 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 गिरती बूंदे तरवों से चन के जम जम बिजली चमक रही रे उर्मे गन के थम तम दिन के तम में सपने जगते मन के दादुर टर्टर करते जिल्ली बजती जन्जन म्यावुरे मोरु पीवू पीवू चातक के गन उड़ते सोन बालक आद सुकसे कर क्रंदन घुमड घुमड गिर मेगगण मेगर्ते गर्चन रिमजिम रिमजिम क्या कुछ कहते बूंदों के स्वर रोम सहर उटते छूते वे बीतर अंतर धारा ओम पर धारा ये जर्ती दर्ती पर रज के कणकण में त्रुन त्रुन को पुल कावलितर पकडवारी खी धारा जूलता है मेरा मन आओ रे सब मुझे गेर कर गाओ सावन इंद्रदन्ष के जूले में जूले मिल सब जन फिर फिर आये जीवन में सावन मन भावन बच्चों आज हम बरस्ते बादल कविता पाट में से पहली कविता हम जानकारी प्राप्त करेंगे और शब्धाद सीखेंगे और भावाद भी सीखेंगे सिखें इरोजु मनमों मोदटी कविता पाटम लोनी मोदटी पध्यानी गुरिंची पूर्तिगा तिल्सकुन्दा मिद्यात दिलू जम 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 मेग बरस्ते है सावन के बच्चों अब हम इस वाख्य के शब्धाद सीखेंगे मेग क्लावड मेग हमू बरस्ना तुरेइन पुरिता सावन नेम अफ्था मन्त स्रावण मासं गमनींचेंड पिललू मनमों एककोगा स्रावण मासं लो चामंति पूलू चाला पोस्तों उन्टाई कदा अन्दिके एककन नेनू चामंति पूली चननन माटा अब इस वाक्य का भावाद सीखेंगे सावन के महिने में बादल जम जम बरस्ते हैं अनगा स्रावण मासं लो मेगालू जम जम मनी कुरुस्तों उन्टाई चम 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 गिर्ती बून्दे तरुओं से चनके बच्छों अब हम इस वाक्य के शप्धाद सीखेंगे ठीक है बून्द वाटर ड्रॉप मनी नीट बिंदुवू तरु ट्री चिट्टू चुड़न्ट पिललू एन्त चल्लट गालवीस्तों दो चिट्टिनुण्डी तरु ट्री चिट्टू बच्छों अब हम इस वाक्य का भावार्थ समझेंगे बून्दे पेडों परसे होकर चम चम दर्ती पर गिर्ती है अनगा नीटि पिंदुवूलू वर्षम पडिन अप्पुडू चेक्ल मेदन उन्डी किन्दकी चम चम अने सर्थन चेसकुण्टू बूमिमेद पड़ताई एमीटि पिलललू इवी जूस्तुण्टे मेट कुडा वर्षम लो आडालन पिस्तोंदिक दा चम चम बिजली चमक रहीरे उरुमे घनके इवाक्यम लो नी अर्दाल तेल्सकुण्दामा विद्यार्दुलू बिजली लाइटिंग मेरुपू अटे वर्षम उच्चिन अप्पुडू मेरुपुलू उरुमुलू उन्टाई कदा अवे अन्नमाटा चमक शायन मेरुपू उरुमुलू उर्वणडं मेरवडं विटनेट गुरेंची मनके तेल्सकदा अवर्षम उच्चिन अप्पुडू अवे अन्नमाटा बच्चों अब हम इस वाक्य का भावाद समझेंगे ठीके बिजली बादलों के बीच चमचम कर चमक उठती है मेघालू मद्धिलोंची मेरुपूलू उर्मुलू मेरुस्तू उंताई ठम ठम दिन के तम में सपने जगते मनके इवाक्यों अप्ता भावार्द अलागे शब्धार्द तेल्सकुन नामा तम डार्पनेस अंधेरा चीकटी चीकटलों उन्टे एंता बयंगा उन्टुन्द कदा सपना ड्रीम कला निद्रपोईन अप्ड़ू बागा निद्रपोउते सपना ड्रीम कला जग्ना वेक अप्ड़ू निद्र लेच्छुटा तलवार्जामुन तलवारिं तरवातमुन निद्र लेच्छुटां कदा अब इतक हमने शब्दार्द सीखा है ना अब इस वाक्य का भावार्द भी सीखेंगे ठीक है वर्षा के कारण दिन में भी अंधेरा है मन में अनेक प्रकार के सपने जागू उड़ते हैं अनगा वर्षमुचे पगलु कूडा दिन अनगा पगलु पगलु कूडा अंधेरा है अनगा चीकट कमुकुन उण्टुंदी मन में अनेक प्रकार के सपने जाग उड़ते हैं मन मनसलो इन्नो रकाला कललु कंटु उण्टा मूँ वर्षान के संबंदेंची ना प्रकृती संबंदेंची ना कलला नमाटा वोक सारी पूर्तिगा पध्यमू मरियू भावमू तेलसकुन्दा मा जम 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 एग बरसते हैं सावन के चम जम जम गिर्ती बूंदे तरवों से चन के जम जम बिजली चमक रही रे उर्मे घन के थम तम दिन के तम में सपने जगते मन के विद्यादलू गमनींचरा इकड़ा जम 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 चम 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 ठम ठम तम इपदाल अन्नीटिनी कुडा एमंतरो तेलसा वीटिनी कुनरत शब्दनी अन्तारन माटा बच्छों अब हम इस कविता का भावाद एक बार पढ़ेंगे पंत जी कहते हैं कि वर्षा रुतु बहुत सुन्दर होती है, उसमें भी सावन का महीना और अधिक सुन्दर होता है, मेग बरस्ते हैं, पेडों से चनकर बूंदें दर्ती पर गिरती है, बिजली बादल के हुरुदय पर चम चमाती है, दिन में भी बादल के कारण अंदेरा अच्छा जाता है, मन में अनेक प्रकार के सपने जगने लगते हैं, बच्चों अभी तक हमने भावाद सीखा है न, अब हम प्रश्न और उत्तर सीखेंगे, बच्चों इस कविता के प्रश्न मैं पूछूंगी आप सोचिए, मेग खैसे बरस्ते हैं, चम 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 द्वनी से क्या गिर रहे हैं, पद्याम्ष में आया हुआ पुनरक्त शब्द है, बिजली कैसे चमक रही हैं, सोच लिया है न, अब हम जवाब भी जान लेते हैं, मेग जम जम बरस्ते हैं, चम चम द्वनी से बूंद गिर रही है, जम जम चम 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 थम थम ये पुनरक्त शब्द है, बिजली चमचम चमक रही है बच्चों, अब तक हमने पहली कविता की शब्धात, भावात, प्रिश्ट आवर उत्तर सेका है ना? मी अंदर की कूडा इई वीडियो नचिन दने अनकुंटु नानू? ताबटी मल्ली मनमू इनको का वीडियो तो कलुद्धामा? ताबटी में पूर वाचिंटु ना?